कि यूट्यूब चानल जब कोई ओपन करता है तो बहुत लोग ये गलती करते हैं और ये गलती के बज़े से उनका चानल का जो वीडियोज है वो बहुत बार बैन भी होता है और चानल को भी अफेक्ट करता है कुछ ऐसी सेटिंग्स होती है यूट्यूब की जो अगर आप ध्यान दना दो उसके उपर तो इट विल अफेक्ट यूर ग्रोथ ऑन यूट्यूब तो अगर आप यूट्यूब पर वीडियो बना रहे हो आप अपको लॉट्यूब करना है यूट्यूब में तो यह सेटिंग्स जो है वो आपको पता होनी चाहिए यस तो आज मैं कुछ ऐसी एक सेटिंग के बारे में बात करने वाला हूँ जो सेटिंग अगर आपने सेट नहीं की उसमें अगर आपने गलती की और आपने वीडियो अपलोड कर दिया तो आपका चैनल डाउन होने में टाइम लगेगा नहीं यूटूब विल टेक स्ट्रिक्ट एक्शन ऑन इस चैनल इस वीडियो जो यह गलती आप ना करें अगर कर रहे हो सुधारे इसको इसके यह वीडियो बना रहा हूं यह सो हाई वाल मानेम इस प्रतिक देश्मुग और वेलकम यूल तो मैं चैनल तो गाईज यह सेटिंग जो है वह मैं आपको दिखाऊंगा मेरे चैनल पर जो मैंने परके रखिये तो हर वीडियो के लिए मुझे वो सेटिंग नहीं करने पड़ सेटिंग में आपको जाना है चैनल पर आपको जाना है देन अधवांस सेटिंग में अगर आपने सेट नहीं किया तो देख लिए यह सेटिंग है रिगारिंग ओडियंस ओडियंस में आपको सिलेक्त करना होता है कि do you want to set your channel as made for kids ओके तो यह वो सेटिंग है जो मैं आपको बताना चाह रहा था आज तो चनल आपका वीडियो जो है हर एक वीडियो इस इन मेड फॉर किड्स वो बच्चों के लिए है या नहीं 14 years के अंडर है तो आप बच्चों के लिए को सिलेक्ट करोगे लेकिन 14 years and above है तो set it as not set for kids तो यहाँ देख पर हो तीन ओप्शन से yes set this channel as made for kids and second है no set this channel as not made for kids I never upload content that's made for children yes तो अगर आप specifically बच्चों को लेके बच्चों के लिए वीडियो बना रहे हो then only आपको यह यह सिलेक्ट करना है else आपको यह no पर सिलेक्ट करना है और अगर आप सोच रहे हो कि मेरे चानल पर मतलब कुछ बच्चों के लिए भी है और कुछ बड़ों के लिए भी है कुछ मतलब below protein है और कुछ above protein है तो यह आपको third option select करना है I want to review this setting for every video लेकिन इसमें आपको यह करना होगा कि हर वीडियो के लिए आपको select करना होगा कि यह वीडियो बच्चों के लिए है या बच्चों के लिए नहीं है अगर आपने इसमें गल्ति कर दी तो वो वीडियो तो problem में आए गई आएगा लेकिन आपका channel भी problem में आ सकता है यह setting को YouTube जो है बहुत seriously लेता है क्योंकि यह US Children's Online Privacy Protection का जो policy है इनका तो यह बहुत ही strict होता है इसमें कोई आप बड़ बड़ ना करे तो अगर आपने setting की है तो अच्छी बात है लेकिन अगर नहीं की है तो आज ही setting कर लेए आपके हर एक वीडियो के लिए या फिर आपके चैनल के defaults के लिए Yes, defaults के लिए Yes, so guys यही setting के बारे में आज में बताना चाहता था कि क्योंकि मैंने recently कुछ लोगों को देखा है जिन्हों नहीं setting नहीं की थी और उनका चैनल अपेट हुआ है बुरी तरह किसे Yes, so उमिद है आप सबको यह setting समझ में आई होगी और in case आपको कोई query हो तो आप comment में लिख सकते है question I will try and reply on that Yes, so और in case आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज subscribe to माँ चैनल ताकि ऐसे ही interesting और informative useful वीडियो में आपके लिए बनाता रहोंगा Thank you and all the best